अस्सलामुअलैकुम viewers, welcome to Haal e Noor's world. आज मैं आपके लिए beef के कीमे वाले समोसों की एकदम शानदार रेसिपी लेकर आई हूँ। चलिए इसे जल्दी से बनाते हैं। इसके लिए मैंने beef का कीमा लिया है आधा किलो, कुटा हुआ धनिया एक खाने का चम्मच, कुटा हुआ ज़ीरा एक खाने का चम्मच, कुटी हुई लाल मिर्च एक खाने का चम्मच, हल्दी पाउडर एक चाय का चम्मच, अदरक लहसुन का पेस्ट एक चाय का चम्मच, पिसा हुआ गरम मसाला एक चाय का चम्मच और नमक हस्बे ज़ायका। चलिए चलकर इसे जल्दी से हम बना लेते हैं। पैन में या बर्तन में जिसमें भी आप लेना चाहें दो खाने के चम्मच के करीब तेल लीजिए और उसमें अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल कर दीजिए। अब हम इसमें डालेंगे कीमा। Beef का कीमा लिया है, आप चाहें तो मटन का कीमा भी ले सकते हैं। नमक हस्बे जायका, कुटी हुई लाल मिर्च, कुटा हुआ ज़ीरा, कुटा हुआ धनिया, पिसी हुई हल्दी, पिसा हुआ गरम मसाला और अब इन तमाम इंग्रेडिएंट्स को हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। एक ही दफ़ा में तमाम मसाले हमने शामिल कर दिए हैं और अब इसमें मैं डालूँगी बिल्कुल थोड़ा सा पानी, तकरीबन दो टेबल स्पून के करीब। ज़्यादा पानी शामिल नहीं करना है इस, इसमें आपने बिल्कुल भी हल्का सा पानी ऐड किया है और इसको कवर करके हमने तकरीबन 20 से 25 मिनट तक धीमी आंच पर पकाया है। कीमा अच्छे तरीके से गल गया है। बस अब मैं चूल्हा बंद कर रही हूँ और इसको ठंडा कर लेंगे हम। ठंडा जब ये हो जाएगा तो फिर हम इसमें हरे मसाले मिक्स करेंगे और समोसे की शेप देंगे। एक बड़े साइज़ की प्याज, थोड़ा सा पुदीना, थोड़ी सी हरी मिर्चें और थोड़ा सा हरा धनिया मैंने बिल्कुल बारीक बारीक चॉप कर लिया है। मिर्चों की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। बेसन को पानी में घोलकर लई तैयार की है और मांडा पट्टियाँ मैंने बाज़ार से मंगा ली हैं। रेडीमेड पट्टियाँ हैं, ये बनी बनाई घर में नहीं बनाई हैं मैंने। आप इन्हें samosa शीट्स भी कह सकते हैं और समोसे वाली पट्टियाँ भी कह सकते हैं। तमाम मसाले कीमा ठंडा होने पर मैंने कीमे में शामिल कर दिए हैं और अब इनको मैं अच्छे तरीके से मिक्स कर रही हूँ। प्याज की क्वांटिटी भी आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा प्याज वाले समोसे पसंद हैं तो आप प्याज की क्वांटिटी ज़्यादा कर दीजिएगा। samosa शीट को पहले मैं हाथ में पकड़कर इसकी पॉकेट बनाती हूँ। मुझे यही तरीका सबसे ज़्यादा आसान लगता है। आपको जो भी तरीका आसान लगता है आप उस तरीके से समोसे की शेप दे दीजिएगा। कीमा अंदर ना फिल करके समोसे की शेप दे दीजिएगा। बस अब देखें मैं इसको बेसन की ये लई लगा रही हूँ। आप चाहें तो मैदे का घोल भी तैयार कर सकते हैं। ब्रश से लगाने से क्या होता है कि हाथ बिल्कुल भी गंदे नहीं होते हैं और समोसे की शेप बिल्कुल परफेक्टली, ये देखें आप कितना ज़बरदस्त हमारा samosa तैयार हुआ है। कहीं से भी ये खुला हुआ नहीं है, ना ही इसमें ऑयल अंदर जाएगा फ्राइंग के दौरान और ना ही कीमा बाहर आएगा। बस इसी तरीके से मैं तमाम समोसे तैयार कर लूँगी। आपको जो भी मेथड आसान लगता है समोसे की फिलिंग का, आप वो इस्तेमाल कीजिएगा। कीमे की क्वांटिटी जो है वो फिलिंग की, वो भी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने एक टेबल स्पून भर के जो है वो कीमा हर समोसे के अंदर शामिल किया है। आप चाहें तो ज़्यादा भी शामिल कर सकते हैं। एकदम फूले फूले मोटे से जो है वो आपके समोसे बनकर तैयार होंगे।
आधा किलो कीमा मैंने लिया है तो आधा किलो कीमे से तकरीबन पैंतीस के करीब जो है वो समोसे मेरे बनकर तैयार हुए थे। अगर आप इसमें प्याज की फिले फिलिंग के अंदर प्याज की क्वांटिटी ज़्यादा कर देंगे ना तो फिर आपके समोसे जो हैं वो चालीस से पैंतालीस भी बन सकते हैं। जैसे आपने देखा होगा कि बाज़ार के जो समोसे होते हैं उनमें प्याज की क्वांटिटी काफ़ी ज़्यादा होती है। मुझे प्याज इतनी ज़्यादा पसंद नहीं है कीमे वाले समोसों में, तो मैंने प्याज की क्वांटिटी जो है वो ना बहुत ज़्यादा रखी है ना बहुत ज़्यादा कम रखी है। ठीक है, ये देखिए बस इसी तरीके से हमने फ़ोल्ड करते हुए तमाम समोसे जो है वो तैयार कर लिए हैं। और ये समोसे जब मैंने काउंट किए तो ये पूरे पैंतीस समोसे थे। ठीक है जी, पैंतीस समोसे हमारे बहुत आसानी से बनकर तैयार हो गए आधा किलो कीमे से। और आप यकीन करें कि जो स्ट्रीट वाले समोसे होते हैं ना कीमे के, ये उनसे कई गुना ज़्यादा अच्छे बनकर तैयार होते हैं। सबसे बड़ी बात कि ये बिल्कुल हंड्रेड परसेंट हाइजीनिक हैं और अच्छे तेल में तले हुए हैं। घर की चीज़ों की तो भाई बात ही कुछ और होती है। रेसिपी ज़रूर ट्राई करके देखिएगा और अगर पसंद आए तो मुझे फ़ीडबैक देना बिल्कुल ना भूलिएगा। बिल्कुल धीमी आंच पर मैंने इनको फ्राई किया है क्योंकि ज़्यादा तेल अगर आपका गर्म होता है ना तो फिर समोसे ऊपर से तो कलर आ जाता है, लेकिन अंदर तक जो है वो समोसे की पट्टी सही से फ्राई नहीं होती है तो वो क्रिस्पी नहीं होते, फिर आपके समोसे अंदर तक ना सौगी सौगी से हो जाते हैं। रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अगर पसंद आए तो फीडबैक देना बिल्कुल ना भूलिएगा। दुआओं में याद रखिएगा, फिर मुलाकात करेंगे। अल्लाह हाफिज़।